मैं अपने बचपने में जब हिस्ट्री पढ़ता था तो मैंने एक, एक स्टैचू की फोटो देखी थी, प्रीस्ट किंग ऑफ मोहनजोदारो। ऐसा लगता है कि वैसा ही लग रहा है कि प्रधानमंत्री नहीं है बल्कि पुजारी सम्राट बन चुके हैं वो। और मैं क्यों कह रहा हूं कि हमारे लिखेगा narendra modi इस मुल्क में तारीख लिखना चाहते हैं। क्या तारीख लिखना चाहते हैं कि मैंने इस देश को, गांधी अंबेडकर के देश को मैंने हिंदू राष्ट्र बना।
नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। संसद में अंतरिम बजट रखे जाने के बाद अब सदस्यों के बोलने की बारी आई और मौका मिला A I M I am chief Asaduddin Owaisi को। सो वो कहाँ चूकने वाले थे। उन्हें इस बात की बहुत तकलीफ है कि हमारा प्रधानमंत्री पुजारी सम्राट बन गया है, जहां देखो वहां पुजारी के रूप में दिखता है। सुनिए वो क्या कह रहे हैं प्रधानमंत्री के लिए।
मगर हमारे देश के प्रधानमंत्री सर, वतन अजीज के वजीर आजम, मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि मुझे, मैं अपने बचपने में जब हिस्ट्री पढ़ता था तो मैंने एक, एक स्टैचू की फोटो देखी थी, प्रीस्ट किंग ऑफ मोहनजोदारो। ऐसा लगता है कि वैसा ही लग रहा है कि प्रधानमंत्री नहीं है बल्कि पुजारी सम्राट बन चुके हैं वो।
उन्हें इस बात से भी दिक्कत हो रही है कि 6 दिसंबर को 22 जनवरी से क्यों नहीं जोड़ा जाता। 22 जनवरी को ऐतिहासिक तारीख बताई जा रही है क्योंकि उस दिन अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हुई और फिर 6 दिसंबर को क्यों भूल जाते हैं। इस पर क्या बोले ये भी सुनिए।
हमारे सदर जमहूरिया ने कहा था कि 22 जनवरी एक तारीखी दिन है, बिल्कुल तारीखी दिन है। 22 जनवरी की बुनियाद 6 दिसंबर 92 को रखी गई। 22 जनवरी की बुनियाद 86 में ताले खोलकर रखी गई। 22 जनवरी की बुनियाद जीबी पंत ने रखी थी, इसीलिए तारीखी दिन है। और तारीखी दिन इसलिए भी है कि सर इसी ऐवान में 16 दिसंबर 1992 को हमने एक रेजोल्यूशन पास किया था। आप बताइए कि आज इस मुल्क में चाहे कोई सेकुलर पार्टी का हो या जो भी हो, वाले सब सेकुलर है, बुरा मैं हूं, किसी में हिम्मत नहीं है कि 6 दिसंबर की बात की जाए।
owaisi यही नहीं रुके, उन्होंने सी ए ए पर भी सरकार को घेरा,
सी डबल ए के कानून के ताल्लुक से मरकजी एक वजीर ने अखबार में बयान दिया कि हम 8 दिन में करने वाले हैं। आप 8 दिन में करेंगे, 8 दिन में एहतजाज शुरू होगा मुल्क के कोने कोने में। आप सी डबल ए को मजहब से खत्म कर दीजिए, मजहब से जोड़ेंगे तो आपका इरादा बुरा है। आप भारत की अकलियतों को, भारत के मुसलमानों को, दलितों को आप परेशान करने का आपका इरादा है। सर दूसरी बात यह है कि सी डबल ए के खिलाफ क्यों हम हैं? क्योंकि सीमांचल के मुसलमान को आप बांग्लादेशी कहते हैं। कोई मिनिस्टर मुझे कहता है कि घुसपैठी है, रोहिंग्या है, तो सी डबल ए को मजहब से जोड़ना गलत था, उसको निकालिए।
पड़ोसी मुल्कों के साथ संबंधों को लेकर के भी कि एक के बाद एक पड़ोसी मुल्क चीन के गोद में बैठते जा रहे हैं और हम कह रहे हैं कि हमारी विदेश नीति बहुत अच्छी है।
सो उन्होंने इस पर भी घेरने की कोशिश की।
सर, नेबरहुड फर्स्ट की पॉलिसी है। नेबरहुड फर्स्ट क्या हो रहा है सर? हम सोशल मीडिया के जरिए फॉरेन पॉलिसी चला रहे हैं। मालदीव छोटा मुल्क, वो हमको आंख दिखा रहा है, चीन की गोद में बैठ गया। हमारे लद्दाख में हमारे जो लोग जानवर को लेकर घास चराए जाते, वहां पर चीन की आर्मी आके रोक रही। बताइए, बांग्लादेश चीन की गोद में बैठा हुआ है, आप गैलेंट्री अवार्ड दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं कि चीन बैठा हुआ है? तो आपका बफर जोन गया कहां भाई साहब? आपका बफर।
असदुद्दीन ओवैसी बोलते हैं, खूब बोलते हैं और ये कहीं पर भी साबित करने का मौका नहीं चूकते हैं कि इस मुल्क में यदि कोई मुसलमानों का हितैषी नेता है वो असदुद्दीन ओवैसी है। इसके लिए चाहे Congress हो, चाहे सपा हो, चाहे कोई अन्य दल हो, उसको भी वो उस पर भी वार करने से नहीं चूकते हैं। आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट जरूर कीजिएगा। रहिए बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.